एप आपको बता है कि आमने लास्ट वाली वीडियो में जब हमने वर्बल की इंग्लिश की स्टार्टिंग की थी हमने बेसिकल यह देखा था कि कि रूट वर्ट की त्रह रूम किस तरीके से कम टाइं पे उखको याद कर सकते हैं और जो पहरी वीडियो को नियुक्त वीडियो को देख लिया हो अगर देख सकते हो और आप चैनल फर्स टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करो वीडियो को शेर करो और कमेंट करो ठिक है कि हम को भी मोटिवेशन मिलती रहा है है आज कभी देखो हमारे टारेगट है टार्गेट यह कि आराव now वह का मतलब होता है क्या मतलब होता है तूब इट अब ओस से क्या-क्या हमारे वर्ट बन सकते शया पहला आपने कुछ व्र देखी हों कि एक होता है हरे भी वह कि इस तरीके सा ठीक है कर लेते हैं हैं अगर मैं वोर का मतलब होता है घर यहर्ब करूँ कर आपको कही कि सकते हो कि प्लांट से जुड़ा पड़ा है है उनको हम बोलते हर भी वोड्स राइट क्लियर सिमनेल अगर मैं कार्णी मौर को देखू तो अगे यह दो वर्ड से मिर्ट के बनाएं फर्स्ट वन इस कार्णी और आगे क्या हो गया वोर नाओ वोर का मतलब तो होता है अभी आपने देखा ठीक है जिस भी वर्ड में अगर वोर रगाओ चाहिए आपका खाते हैं चैनल कर्णी ट्रिफिक्स में तो ये सतनी हो तो इस तरीके साँ horses बने है तो यह मिलके बनाए है प्लस वोड से अच्छा अब ओमनी हमारे खुद एक रूट वर्ड जिसका मतलब होता है ऑल क्या मतलब होता है तो यह मतलब है तो यह करेक्ट देखो जो मतलब को टेकनिक सखा रहा हो ना अगर आप साथ सा नोट्स मिलाते जाओगे आप समझोगी कि एक्शली वर्ड बना कैसा है और अगर आपको इस वर्ड के जो रूट वर्ड से आपको बता लग गए तो आप आने वाले वाले वर्ड आया आपके माल लो कोई भी exam let's for example फूगी वो राया ठीक है और आपको अगर वोर का मतलब होता है और का मतलब होता है और सब कुछ खाले जो सब कुछ चाहिए आपको ब्लांट सो चाहिए आपको अनिमल समतलब जो यह फिल इस नौन वजिटेरिन गूंक हम क्या बोलते ओम निवर्ड क्या बोलते ओम निवर्ड एक्जां में एक्जां में रखा है डडिश यह एस नहीं की बात करते अगे यहां पभी देख़र अब चेक करो ते रूट वर्ड वोर्ड किया रहा है वो इस बार यह आपके लगा है ठीक है सो वोघ का मतलब क्या होधने टूइट मतलब होता है लिपकल बनाने के काम कर रहा है कि एड्यक्टिव क्या होते एड्वर्ब क्यों ऐस को इसको इस इस वर्ड को एक एडजेक्टिब का काम बनाने में help करता है ना वो तूइन कहीं है जुड़ा पढ़ाए किससे आपका खाने से ना तो वरेशियस का मतलब होता है ऐसा परसन जो भुककर हो भुककर इंदर सिंस जो बहुत जादा ठूस उसके खाता हो जो बहुत जादा ठूस सास का एंटॉनेम्ब लिख लो ओक आपका स्क्वीमिश क्या होगा स्कुवीमिश वह जो आपका बहुत कम खाता है यह वह परसन जो बहुत धी कम खाता है एक सिंधूनिम उसलम को बतादू यह इस वर्ड कातेकर जो इंपोर्ट हो एन आपको इसको एंटो ऑर सांट नोंने सब्सक्राइब आपको सब्सक्राइब आपने साथ का मतलब समझ लिया आपने साथ सब्सक्राइब आपने एक ही वर्ड से तीन वर्ड को समझ ले इसे को बोलते हैं नियमोनिक्स जब वर्ड करके पड़ते हो राइट तो एक वरेशी इटर मैं कहे रहा हूं तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक ऐसा परसन जो ठूस उसके खा रहा हूं अब यह क्या कर रहा है यह क्या कर रहा है खाने से नहीं यह आपकी खाने के लिए तो है बट यह आपकी कौन सी बूक है इनफॉर्मेशन की भूक को उसको वरेशी इस डीडर बोलते है वह रिडर ना फूर का मतलब क्या होता है अगे फूर का मतलब है कहीं अगे आपका फुरूट से जड़ा हुआ कि से फूर्ट से और का मतलब होगे टूइट ऐसे अइसे और्गेनिसम्स जो फूर्ट खाते उ हुआ सो फूर्ट से हुमारा वड़ रामीनी को मतलब होता है grass ऑरागे क्या हो गया वह मतलब क्या होता है तो अगर आप देखो गह और डेज मतलब क्या मतलब होता है सब्सक्राइब क्या होता है मैरेज करेक्ट को देखती है ना पहले सुनना यहां देखनी पुशिश्च मत करना आप समझने वर्ड बोल रहो मोनो गेमी क्या बोल रहो अगर मैं आपको बोल रहा है क्या बोल रहा है अगर इन तीन वर्ड में आ रहा है क्या आ रहा है गेमी का मतलब कहीं है मतलब होता है वन यह सिंगल क्या होता है वन यह सिंगल मतलब होता है मैरेज ऐसे फर्सन जो एक मैरेश करते या बिलीब करते हैं की इसको बोलते हैं मोनो गैमिस्ट च्छा बोलते हैं मोन गैमी और जो को फॉल्लो गर रहे हैं मोनो गैमिस्ट क्या बोलते हैं मोनो गैमिस्ट क्लियर है अगर आपने आप आंसर निकाल पा रहे हूं गैमी का मतलब होता है क्या हमारा मेरेश ऐसा पर्सन जिसके आइडिओलीजी यह होंकि दो वाइपस ओने चीये दो मेरीज होने चीये ख़ियर है और इस पर्सन जो सौन बोलेगे बायोगेमिस्ट ऊंप प्रैक्टेस को हम क्या बूलेगे बायोगेमि एक होते आप किसी बंदे की बहुत सरी शादिया होनी चीए उसको बोलते है पॉलिगेमिस्ट और इस आइडलोजी को हम बोलते है पॉलिगेमिस्ट और आपकी गैमिस्ट से बने वले वर्ट समझ हमाई होगे अब देखो आप जो आपका मैंज़ा आपका मेंजव वाइन वर्ट अष्छा मतलब्ंद होता है जिसका मतलब होता है अच्छा पॉलिगेमि अगर बात करूं ऐसा परसन जो हीट करें गेमी और गेमी मतलब क्या मैरिश और यह सब लगते हैं इसको विप्लिकुल बेकार चीज है यह उसको बोलते हैं वी ये सबस्क्क्राइब कर रहा हूँ जैसे मिस हमारे कि अरती सब्सक्राइब जो बेजिकली शो करता है लव को ठीक है अमारा पॉजिट फिल अपर चाहरे सामने की वह बोड़ आई एसा परसंड जिसको बेसिकली पसंदे शादी है है जो शादी पसंद करता है को हम बहुत असानी से याद रहेगा क्लियर है ठीक है अब आगे देखते हैं यह हमने पढ़ लिए मिस फिलोगे मिस्ट के बारे के बारे में ना अब जो हम देख रहे हैं वह देख रहे हैं आपका अगर बात करो और एक्सों की मतलब होता है वे दिन और इसका मतलब होता है आउट साइड जैसे आगर मैं आपको भूलू कि पहले के टाइम पर क्या होता था या आभी गाउं में जाओ तो क्या होता है यह बोला जाते हैं कि जैसे स्कुश यह पंडित क्या ब्रहामन के बन सेबसे चर्थाश कंडीए इसको बोलता है एक स्पेसिधे ग्रूप में होता है उसको बोलते हैं उस प्रैंदबाइमी कि ब्रहामन हो रहामन में कि शाद Şत्री आप एक क्लियर तो एक कास्ट यह इंडो गैमई एक देखोव ध्यान सुनो एंडो विदिन विदिन क्या विदिन सुसाइटी विदिन डाट करूं यह मतलब इस तो जब आप लोग अपने किसी दूसरे कालचर साथी करते हैं प्रमा लड़की शादी करते हैं इसको बोलता है एक्स अपने आप आप साइट अपने आप इस पैसे आपका इस पैसे प्रूप ता उससे बहा निकल के आप शादी कर रहे हैं यह उसको बोलते हैं एक्सो गेमिंग ठीक है अके नेच्स हम देखते हैं नेच्स तो यह मरोगए एक्सोगेमि एक्सोगेमि वह अगर वह एक पौटीकुलर स्पैसिविक ग्रूप में रह करी जो आपका एक कास्ट आप विदिन कास स्वादी कर रहे है ना मतलब लड़का भी सेम आपकी भी सेम गास्ट कास्ट एक्सवा जो आघाए आपसी की है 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 आप से को मतलब होता है लेट आपसी परसं जो बिलीब करते हैं जिसको लगते है कि शादी एकदम ने होने चाहिए इसका जैसे एसे और इसके आइडियोजियस प्राक्रिश को हम बोलते हैं आप टृटर कि नेक्स्स आमने के रगेम्ट कि है रगेमी किया फूर्ट कि भीडेमी यह को यह को तह हमारे सामने है हाइप हो गेमिए हो गेमिए है हम कहते हैं मतलब होता है घ्र का अब उपने आप शत्रियों आपने ब्राह्मन से शादी की ठीक है यह यह और यह सब्सक्राइब के लिए ऐसको हम है और जब आप आपने उपर वाले लेवल से शादी किये घीए इसको हम पोकिया आप ब्राह्मान और आपने शादी की माल शूद्र से छूद्रिय से जो कि पहले अगे अगे निया एक्सजाधी बहां निकल के अपनी अपने कैसे गूरुप से बहां कि शाधी किये है अगि हाइपो को मतलब होते है लोगे मिस फिलोगेमिस्ट एंडोगेमी पिर देख एक्सगैमि रहीट ना एक्सराइम यह पिर ओप्सी विंपाइब फाइप अगे चलते हैं नेक्सट की बारे में इससके बारे मैं ऐसल्ब ना फोर्स चाह मतलब होता है आपका इस पेस से एस्टिक्षा इसपेस से इस्टार्ट हो गया है आपके हैं फिर गइंद ऑब्जेट्स वे अबंडली फि नौम को मतलब सिंप्ली अरेजमेंट होता है क्या होता है इस्टर आपका स्टार्स या फैवली अब्जेक्ट रइड पर यह थे जो इनकी अरेज्मेंट या उनकी अरेज्मेंट को करना उसी को हम बोलते हैं astronomy the scientific study of sun moon and stars is called astronomy right एक वोता है दिखो वारे समने astrology क्या होता है एस्ट्रो लोजी लोजी मीन्स study यह आपको लाश्वाडी क्लास के दर भी बताया था क्या मतलब हो गया बायोलोजी है यह सब्सक्राइब आपको बता चुको है ना psychology एस्ट्रो का मतलब क्या आपका stars and heavenly objects stars and heavenly objects राइट जापका astrology बढ़े दो बड़ से मिलके बनाए एक आपको एस्ट्रो एक होगे लोजी लॉजी मीन्स टेडी इस्टेडी किसके stars की अब देखो आप सब्सक्राइब जिसको जोतिश विग्यान भी बोलते है राइट इसमें क्या आपके चेक करते कि जो इस्ट्रो नौट की तो एस्ट्रो अगें हमारे स्पेस से रिटेड है और नौट को मतलब बढ़ दो सेल करना शिप करना यह घूम ला क्या सकता है ना ऐसा पर संद जो स्पेस में जा रहा है से लिए घूमने के लिए या मतलब किसी किसी भी काम के लिए हो ट्रैबल से खोए पर्रैम स्वेस आजरोंनोट परसें बट्रैमं इस ट्रैवल सेड़ तारे कि रिख्मनें सुझ क्लियर का एह बना द स्टरीक सिमडहे है खोश्क का से यह स्टरिक पड़ा आई बद समझ में बगोर स्टार का मतलब क्या होता है स्टार कहां से आया अस्टर से तो है तो इसका नाम क्या बड़ा एस ट्रीक क्या पड़ा एस ट्रीक क्लियर नहीं इस इम्बल लगा यह था कि आप कुछ से क्याना की आपके motion से कंखर करता है कि से श्टर करता है स्टर में मिल अपनरमें क्या का हरकती हो और यह वह थांद में उसे को अशना कंख इस ट्रोडाइमुक्स क्लियर ना डॉम बीषिकली ना कोई भी शीक को कवर करेगा जो कवरिंग सेंस में घूपर ना अगर मात रहे है श्तु के स्पेस और ढों को मतलब जो किसी चीज़ चाब करना अला लेट सपोस मैंने बोला कि एक रूफ है ना या देखाऊगा डॉम लगे होते हैं लागे होते हैं एक विंडो लगी होती है आपकी एरकाफ में जो आपकी हेल्प करती है और आपके असपास की हरकतों को देख सको क्लियर है यह था हमारा एस्ट्रोड और आज हमने इस वीडियो में तीन यूट वर्स कर लिएगे और व्यूंज कितने वर्स किये तो यह था हमारा आज की वीडियो का आज का सेशन रूट वर्ट का आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो अगर वीडियो पाइब करो आपको डरना लगे कौसे मुश्किल सेक्षन होता है किसी बच्चे के लिए इस तरीके से पड़े किसे पड़े तो जिस तरीके साम का पोच बता रहा हो ना जैसे वर्ट को ब्रेक करकर करके कि आपको वर्ट की पोरिजन बता लगे तो वहां से झाले से बचयो के भीडियो के यूरी किसी बच्चे करद में